तो, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे STRC vs MECC full stats plus info, यानी कि 12 star CC versus Mechelen Eagle CC के बीच जो मैच नंबर 3 एंड 4 खेला जाना है आज के ही दिन, यानी 29 अगस्त को शाम 4:30 बजे से ये मैच स्टार्ट हो जाएगी। ये न्यू सीरीज स्टार्ट हुई है ECS T10 BELGIUM की। वेन्यू जो रहेगा सेम रहेगा, जहाँ पे पहला और दूसरा मैच खेला जाना है वहाँ पे ही, वहीं पे तीसरा और चौथा मैच भी खेला जाएगा। सबसे पहले अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो सबसे पहले आप टेलीग्राम से जुड़ जाए। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में और हमारे टॉप के कमेंट में भी आपको हमारा लिंक मिल जाएगा। आपको लिंक से ही आना है। अगर आप विदाउट लिंक के आते हैं तो आप गलत चैनल में जा सकते हैं। कुछ हमारे नाम से फेक चैनल चल रहे हैं, इसलिए आपको लिंक से ही आना है। यही हमारे फ्री चैनल से जुड़ने का एकमात्र जरिया है। अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे 12 स्टार सीसी की तरफ से जो ओपन आने चाहिए। 2000 ये बिल्कुल फ्रेश टीम है, अभी तक इनके टीम से कोई भी ऐसे प्लेयर नहीं है जो कि ECS खेले हैं। न्यू फ्रेश टीम है तो देखना रहेगा। बट जो गट फील है कि सज्जाद हुसैन इनके तरफ से ओपन आ सकते हैं, क्योंकि 2022 टी ट्वेंटी में आप देखेंगे तो यहाँ पे ओपन आके 4 51 82 4 और कुछ पार्ट टाइम बॉलिंग भी दे रहे हैं। राइट आर्म मीडियम, यहाँ पर मैंने रोल लिख रखे हैं आर एच बी यानी right hand batsman, R A M यानी कि right arm medium bowling, 32 इनकी एज है। यहाँ पे बैटिंग, यहाँ पे जो है बैटिंग ऑर्डर लिखा हुआ है 1 और 2 लिखा हुआ रहा है, यानी कि ओपन आए हैं, नो स्ट्राइक और नॉन स्ट्राइक लिए हैं 4 और यहाँ पे 3 गेंदों में, यानी कि 4 रन 3 गेंदों में प्लस 3 ओवर की गेंदबाजी, 31 रन 0 विकेट। कुछ इस तरीके से समझना, जहाँ पे स्टार लगा हुआ है यानी कि उस मैच में नॉट आउट रहे। तो कुछ इस तरीके से मैंने लिखा है ताकि आपको समझने में आसानी हो। तो यहाँ पे इनकी प्रदर्शन अच्छी है, आप चाहे तो इनको सीबीसी कर सकते हैं, जीएल एसएल दोनों में। अगर कुछ ओवर बॉलिंग कर दे तो बहुत अच्छी रहेगी। बट 2022 ओडीटी में आप देखेंगे तो यहाँ पे बहुत ही कम बॉलिंग किए हैं, यहाँ पे देखेंगे, बट बल्लेबाजी से बहुत अच्छे प्रदर्शन करके आ रहे हैं। 48, 93, 37, 73 कुछ इस तरीके से प्रदर्शन किए हैं। इनके अलावा यहाँ पर तो मैंने 5 मैचेस को आपको शो किया, बाकी इनके अलावा और भी सात के सात ओडीटी मैचेस खेले हैं, जो टोटल हो जाते हैं 12 ओडीटी मैचेस में 509 run, highest score 93 not out, strike rate 108 करा है, जिसमें 50 अर्ध, जो अर्धशतक है उसमें 5 अर्धशतक बनाए हैं। बहुत अच्छी जो है बल्लेबाजी की है। 3 इनिंग्स में 10 ओवर की बॉलिंग किए हैं, 4 विकेट लिए, यानी कि पार्ट टाइम बॉलिंग करे, इकोनॉमी 4.92 करा है। दो हज़ार दो हज़ार बीस में टी ट्वेंटी मैचेस खेले थे, जहाँ पे 9 मैचेस में 9 विकेट लिए थे, 186 रन बनाए थे। 2022 टी ट्वेंटी, दो हज़ार बीस और 2021 में ये बेल्जियम के तरफ से टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच भी खेले हैं, जहां पर 6 मैचेस में इन्होंने 88 रन बनाए, बनाए थे, 34 इनका हाईएस्ट स्कोर रहा था और एक इनिंग्स में 2 ओवर की गेंदबाजी किए थे, जिसमें 11 की इकोनॉमी थी इनकी गेंदबाजी की और विकेटलेस गए थे।
बात कर लेते हैं जो कि विकेट कीपिंग सेक्शन में उपलब्ध है रौनक जैन, जिनका सिलेक्शन बहुत ही कम है, आपके लिए बहुत ही बड़ी गेम चेंजर पिक हो सकती है, इनका ध्यान रखना है आपको। रौनक जैन को आप देखेंगे तो ओडीडी के मैचेस पाँच मैचेस खे तेरह मैचेस खेल के आए हैं, जहां पे इन्होंने बहुत अच्छी बल्लेबाजी की है, ओपन आ रहे थे, तो ये आपके लिए बहुत अच्छी पिक रहेगी। बिल्कुल सिलेक्शन कम है, बिल्कुल आप अपने टीम में ट्राई करेंगे। तेरह मैचेस में पाँच सौ बत्तीस रन, हाईएस्ट स्कोर एक सौ दो का रहा है, स्ट्राइक रेट सिक्सटी फाइव का रहा है, जिनमें सेंचुरी दो है और हाफ सेंचुरी चार है, तो बहुत अच्छे प्लेयर है, सिलेक्शन कम है, बिल्कुल आप इनको ट्राई करेंगे। देखिए अब जो इस प्लेयर के बारे में मैं बताने जा रहा हूँ, थोड़ा सा डाउटफुल स्टेट्स है इनके, आप तो इनको थोड़ा इग्नोर करके ही चलेंगे तो बेटर रहेगा, बट स्टेट्स अच्छे हैं। इमरान खान फाइव जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, right arm off spin bowling भी कर लेते हैं, ये भी ओपन आए हैं। आप देखेंगे ये ओडीडी में हो या टी ट्वेंटी में, सारे मैचेस में ओपन आए हैं और कुछ ओवर की बॉलिंग भी दिए हैं। तो ओडीडी में देखेंगे तो ठीक ठाक से ही रिकॉर्ड है, टी ट्वेंटी में भी ठीक ठाक से रिकॉर्ड है। तो ओडीडी के छः मैचेस खेले जिसमें एक सौ चौंसठ रन, हाईएस्ट स्कोर एट्टी टू का रहा, स्ट्राइक रेट बहुत अच्छी रही, एक सौ दस की रहे। तीन इनिंग्स में सोलह ओवर की गेंदबाजी करके चार विकेट लिए हैं। तो इमरान खान के जो हैं स्टेट्स थोड़े से डाउटफुल है, इसलिए आप थोड़ा कम ध्यान देंगे, बट मेरी गट फील है कि ये स्टेट्स इनके ही होने चाहिए। अब इनके तरफ से जो बॉलिंग सेक्शन में आपको उपलब्ध है, जो कि एक ऑलराउंडर का काम करके दे सकते हैं, Nimesh Mehta, left arm chinaman bowler है। और अगर टीम चाहे लेफ्ट ही और राइट ही कॉम्बिनेशन बनाने की, तो ये टी ट्वेंटी में ओपन भी आ सकते हैं, क्योंकि लास्ट टी ट्वेंटी के मैचेस जो हैं उनमें इन्होंने ओपन किया है, सात और बावन किया है, बहुत अच्छे प्लेयर है। ये भी जर्मनी बेल्जियम टीम से खेल चुके हैं। दो हज़ार बाईस ओडीडी के रिकॉर्ड देखेंगे तो यहाँ पे ऑलराउंडर प्रदर्शन करके आए, दो ओवर आपको कंफर्म देंगे और स्पिनर का रोल आपको पता ही है, जब भी विकेट लेंगे सीधे चार पाँच विकेट लेके जा सकते हैं। तो चौदह ओडीडी मैचेस में एक सौ तिहत्तर रन बनाए, हाईएस्ट स्कोर फोर्टी सिक्स का रहा है। दस इनिंग्स में सेवेंटी थ्री पॉइंट थ्री ओवर की गेंदबाजी करके दस विकेट लिए हैं। इकोनॉमी बहुत अच्छी रही है, फोर पॉइंट टू सेवन है। दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बीस टी ट्वेंटी में पंद्रह मैचेस में सत्ताईस विकेट लिए था, तो आप समझ सकते हैं पंद्रह मैच में सत्ताईस विकेट कितनी इंपॉर्टेंट हो जाती है। दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच खेले हैं, जिसमें नौ मैचेस में ग्यारह विकेट निकाल के आ रहे हैं। तो ये इनको भी आप सीबीसी ट्राई कर लेंगे, बॉलिंग सेक्शन में उपलब्ध है, आपको ऑलराउंडर काम का काम करके देंगे। निमेश मेहता का आपको ध्यान रखना है, बहुत अच्छी पिक रहेगी, इनको आप सीबीसी डायरेक्टली कर सकते हैं। भारत भरत अम्मू की बात कर ले तो right hand batsman, left arm orthodox. ODI की आप मैचेस देखेंगे तो ओडीडी ओडीडी में इन्होंने टेस्ट मैचेस खेल रखे हैं, क्योंकि आप देख लीजिए स्टेट्स बत्तीस गेंद में दो रन, तैंतालीस गेंद में छः रन, पैंतालीस गेंद में दो रन, कुछ बिल्कुल पचास गेंद में सात रन, बिल्कुल टेस्ट टाइप के प्लेयर लगे। आप इनको इग्नोर करके जाई जाएंगे, बाकी स्टेट्स आपके सामने हैं। भूषण राजपूत जो कि आपके लिए एक अच्छी पिक हो सकती है, दो हज़ार बाईस ओडीडी के में एक मैचेस खेले थे, जहां पे इन्होंने फाइव सिक्स डाउन आके चार रन बनाए थे और तीन ओवर की गेंदबाजी किए थे, एक विकेट लिए थे। 2021 में तेरह मैचेस खेल के एक सौ इकहत्तर रन बनाए हैं और तीन विकेट निकाले हैं। 2020 में टी ट्वेंटी खेले हैं, जहाँ पे यहाँ पे ठीक ठाक से प्रदर्शन है, बट 2022 और 2021 में उतने कुछ खास नहीं है। बट 2020 में जो टी ट्वेंटी मैचेस खेले हैं, यहाँ पे ठीक ठाक से प्रदर्शन है। पाँच पंद्रह मैचेस में पार्ट टाइम ही बॉलिंग करते हैं, एक विकेट निकाले थे, चार इनिंग्स में बॉलिंग करने का मौका मिला था। तो इनको भी आप इग्नोर करना चाहे तो इग्नोर कर सकते हैं। राजीव शर्मा 2022 टी ट्वेंटी की बात कर ले तो वन डाउन से टू फोर डाउन बल्लेबाजी, वन डाउन से टू डाउन बल्लेबाजी करने आ रहे थे और आप देखेंगे ग्यारह तीन, ओडीडी में तीन बीस, तो एवरेज से ही प्लेयर है। पंद्रह मैचेस में दो सौ सतासी रन बनाए, चार विकेट निकाले। दो हज़ार बीस टी ट्वेंटी में ठीक ठाक सही था, अठारह मैच में आठ विकेट निकाले थे, तीन सौ बत्तीस रन बनाए थे। Arshveer Singh right hand batsman, right arm medium, thirty three इनकी एज है। दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी में देखेंगे फोर से थ्री से फोर डाउन बल्लेबाजी करने आ रहे थे, एवरेज से ही प्लेयर है। पंद्रह मैचेस में दो सौ अंठावन रन बनाए हैं, एक ओवर, दो ओवर की गेंदबाजी की है, पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, वैसे तो कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। कौशक कौशिक हेमू की बात कर ले तो right hand batsman, right arm medium, wicket keeping करके देंगे आपको। थ्री से फोर डाउन ये भी बल्लेबाजी करते हैं, एवरेज से प्लेयर ये भी है, बट लास्ट के जो ओडीडी मैचेस थे उनमें शतक भी करके आए हैं और एक अर्धशतक भी करके आए हैं, तो ये भी ठीक ठाक सही प्लेयर है, आप ट्राई करना चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। आशीजीत घोष की बात कर ले तो ये भी विकेट कीपिंग करते दिख सकते हैं। दो हज़ार बीस टी ट्वेंटी में दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी में देखेंगे अड़तालीस उन्नीस सोलह करके आ रहा है। दो हज़ार बाईस ओ डी डी में भी ठीक ठाक सही प्रदर्शन किए हैं, एवरेज प्लेयर है, आप ट्राई करना चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। अनिरुद्धा गोडबोले की बात कर ले, राइट आर्म फास्ट बॉलिंग करके देंगे, ऐसे कुछ मिडिल ऑर्डर में आके बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, बट ज़्यादातर गेंदबाजी से ही जाने जाते हैं। ओडीटी की बात कर ले तो दस मैचेस में एक सौ छियासठ रन बनाए हैं और हाई स्कोर 74 का रहा है। दस इनिंग्स में बहत्तर पॉइंट दो ओवर की गेंदबाजी करके छब्बीस विकेट निकाले, तो दस मैच में छब्बीस विकेट बहुत इंपॉर्टेंट रहती है। राइट आर्म फास्ट बॉलिंग करके देंगे, ऑलराउंडर सेक्शन में गिवन है, बिल्कुल आप टीम में लेना चाहे तो ले सकते हैं, बिल्कुल अच्छी पिक रहेगी। मनोज नाग की बात कर ले तो right hand batsman, right arm leg spin bowling करके देंगे, एज थोड़ी ज़्यादा है, बट दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी में देखेंगे एक मैच खेले थे जिसमें तेरह रन दिए थे एक ओवर करके। दो हज़ार बाईस ओडीडी में ग्यारह मैचेस में अट्ठासी रन बनाए हैं और बाईस विकेट निकाले हैं, तो विकेट से तो ठीक ठाक सही हैं, बट एज ज़्यादा है इसलिए मैं ज़्यादा प्रेफर नहीं करूंगा इनको। मनोज नाग को आप इग्नोर करके जा सकते हैं। रवि थपलियाल की बात कर ले तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर जो कि एक इंपॉर्टेंट रहेगी, आप इनको बिल्कुल टीम में ट्राई करेंगे। आप देखेंगे तो टी ट्वेंटी में चार चार ओवर की गेंदबाजी कर रहे थे, अपने पूरे कोटे ओवर कर रहे थे और ओडीटी में पंद्रह मैचेस में छब्बीस विकेट निकाले हैं, तो बहुत अच्छी पिक रहेगी, आप इनको बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। रवि थपलियाल जो कि इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। शरद मुप्पीराला की बात कर ले तो right hand batsman, right arm leg spin bowling करके देंगे। दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी में आप देखेंगे तो ये भी चार चार ओवर की गेंदबाजी किए थे, एक मैच में एक ओवर कटे थे, बट ओडीटी की बात कर ले तो ग्यारह मैच में बारह विकेट निकाल के आ रहे हैं, हाईएस्ट स्कोर फिफ्टी का रहा है, तो आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं, कुछ बल्लेबाजी से रन भी दे सकते हैं। रोहन रविंद्रन की बात कर ले तो ये भी अच्छी पिक है, आप इनको भी चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। चार चार ओवर की गेंदबाजी दे रहे हैं, विकेट टेकिंग बॉलर है। दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी में देखेंगे तो ठीक ठाक सही प्रदर्शन करके आए हैं। ओडीटी की बात कर ले तो बारह मैचेस में अठारह विकेट निकाले, तो रोहन रविंद्रन अच्छी पिक रहेगी, बिल्कुल आप इनको ट्राई कर सकते हैं, बिल्कुल अच्छी पिक रहेगी।
बात कर ले फ़खर जमान की, ये फ़खर जमान पाकिस्तान वाले नहीं हैं, ये टी ट्वेंटी वाले जूनियर फ़खर जमान हैं जो कि उन्नीस साल इनकी एज है। कुछ खास रिकॉर्ड मुझे नहीं लगे, अंडर नाइनटीन प्लेयर हैं। आप देखेंगे तो दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी में एवरेज से ही रिकॉर्ड है और कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। ओडीडी में उन्नीस मैच में उन्नीस मैच में जो है पच्चीस विकेट निकाले थे, बट ये जो है जूनियर टीम से खेल रहे थे और दो सौ अड़सठ रन बनाए थे। तो आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं, बट मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा। Tufail Ahmed right hand batsman, right arm medium, thirty इनकी एज है। आप देखेंगे लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी करने आ जाते हैं और आपको दो एक से दो ओवर की गेंदबाजी, दो ओवर की गेंदबाजी लगभग देने चाहिए टी टेन में। सिलेक्शन भी काफ़ी ज़्यादा है आप देखेंगे तो। और ओडीडी में ग्यारह मैच में अट्ठाईस विकेट मायने रखती है, ग्यारह मैच में अट्ठाईस विकेट बहुत अच्छी विकेट निकाले हैं, तो बिल्कुल आप ट्राई करके जा सकते हैं और कुछ रन भी आपको दे सकते हैं। परमजीत की बात कर ले तो विकेट कीपिंग करते दिखेंगे आपको और कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, आप इनको इग्नोर करके जाइएगा। 2021 में डोमेस्टिक टी टेन मैचेस खेले थे जिसमें तेरह पाँच दो, दो हज़ार इक्कीस में पंद्रह ओवर की गेम हुए थे जिसमें सात ग्यारह किए, तो आप इनको इग्नोर करके जाइएगा। अमरुल्ला रोडवाल की बात कर ले तो right hand batsman, right arm medium, ये भी अच्छी पिक रहेगी आप, बट इनके ओवर ज़्यादातर कटे हैं इसलिए मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा। दस मैचेस में मात्र चार विकेट निकाले हैं तो आप इनको भी इग्नोर कर सकते हैं। सचिन देशपांडे की बात कर ले तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स ये भी बॉलर है, बट बॉलिंग बहुत कम करते हैं। ओडीडी में जो है छः मैचेस खेले हैं जिसमें ज़्यादातर बल्लेबाजी की है, गेंदबाजी बहुत कम करते हैं, तो आप इनको भी इग्नोर करके जाइएगा। नुमान अफरीदी की बात कर ले तो right hand batsman, right arm leg spin bowling करके देंगे। स्पिनर का रोल आपको पता ही है, जब भी विकेट लेंगे सीधे तीन चार विकेट लेके जा सकते हैं। नौ मैचेस में आठ विकेट निकाले, आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। दो हज़ार बीस टी ट्वेंटी में आप देखेंगे छः मैचेस में नौ विकेट निकाल के आ रहे हैं। प्रणीत वुडिकिला की बात कर ले तो ये भी लेग स्पिन बॉलिंग करके देंगे, कुछ खास रिकॉर्ड मुझे नहीं लगे, आप इनको भी इग्नोर करके जा सकते हैं। शरीफुल्ला सलारजाय और यहाँ पे जो है 2022 ओडीडी में आप देखेंगे तो एवरेज से ही प्लेयर है, कुछ खास रिकॉर्ड मुझे नहीं लगे। तेरह मैचेस में सात विकेट निकाला, हाई स्कोर थर्टी फोर का रहा है। श्रीकांत वेंकटा सुब्रमण्यम ये ट्राइबल रहेंगे, आप चाहे तो टीम में इनको ट्राई कर सकते हैं, बहुत अच्छी पिक रहेगी। आप देखेंगे 2022 टी ट्वेंटी में तो दो से तीन से चार ओवर की गेंदबाजी कर रहे थे, ओपनिंग गेंदबाजी करने आ रहे थे, आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। सिलेक्शन बहुत ही कम है और आपको गेम चेंजर पिक चाहिए तो इनको आप ट्राई कर सकते हैं। ग्यारह मैचेस में पंद्रह विकेट ओडीडी में निकाले, बहुत अच्छी पिक रहेगी। विशाल रामटेक की बात कर ले तो right hand batsman, right arm slow bowling करके देंगे। दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी में आप देखेंगे ये भी ठीक ठाक सही प्रदर्शन किए हैं। ओडीडी में आप देखेंगे तो आठ मैचेस में चार विकेट निकाले हैं, ज़्यादा कुछ नहीं है, एवरेज से ही प्लेयर है। देखिए इसाक ख्वाजकिल जो कि लास्ट मिनट अपडेट किया गया है, इसलिए मैं आपको बता देना दो हज़ार बाईस ओडीडी में एवरेज से ही रिकॉर्ड हैं, आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। तेरह मैचेस में बारह विकेट निकाले हैं और अट्ठाईस साल इनकी एज है, ऑफ स्पिन बॉलिंग करके देंगे, ठीक ठाक सही ऑप्शन है, आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं, स्टेट्स आपके सामने है। मदवा विनाकोटी की बात कर ले तो आप इनको इग्नोर करके जाएंगे, कुछ खास रिकॉर्ड है ही नहीं। अब हम चलते हैं इनके अगेंस्ट जो टीम खेलेगी उनके बारे में बात कर लेते हैं। मिचेल मिचेलन ईगल्स सीसी, इनके तरफ से ओपन आना चाहिए खुर्रम चीमा और right hand batsman, right arm medium, 39 इनकी एज है। ये ECS खेल चुके हैं, 2021 में खेले थे। अब देखेंगे 2 23 6 किए हैं, 2020 में खेले थे जिसमें 6 3 और कुछ 2020 में बॉलिंग भी किए थे। ओवरऑल टी टेन मैचेस की बात कर ले तो 8 मैचेस में 4 विकेट निकाले हैं। तो 2021 में बॉलिंग तो नहीं किए थे, बट 2020 में बॉलिंग किए थे। अगर ये बॉलिंग करते हैं, ओपन आते हैं, तो आप इनको डायरेक्टली सीबीसी करके जाएंगे, बहुत अच्छी पिक रहेगी। 2022 टी ट्वेंटी में भी आप देखेंगे यहाँ पर बॉलिंग नहीं किए हैं उतने, बट 8 मैचेस में जो है 1 विकेट लिए हैं, 4 ओवर की गेंदबाजी की है। अगर बॉलिंग करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी पिक रहेगी। 2022 ओडीटी में की बात कर ले तो 18 मैचेस में एक चार सौ छियासठ रन, हाईएस्ट स्कोर 120 का रहा है, यानी कि वो एक सेंचुरी मार के आ रहे हैं। विवेक अजंता जो कि आपको ऑलराउंडर सेक्शन में हाई सिलेक्शन दिखेगा, जो कि ऑलराउंडर तो मुझे नहीं लग रहे किसी भी एंगल से, पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, बट सिलेक्शन काफ़ी ज़्यादा है, बट बल्लेबाजी बहुत अच्छी लगी इनकी। 10 मैचेस में 244 रन बनाए, हाईएस्ट स्कोर 84 का रहा है, स्ट्राइक रेट 143 का रहा है। एक ही इनिंग्स में 3 ओवर की गेंदबाजी की है, 1 विकेट लिए हैं। मैं इनको सी बी सी रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि ये सिर्फ बल्लेबाजी करते दिख रहे हैं अभी, बट सिलेक्शन हाई है और लोग सी बी सी भी इनको कर रहे हैं। सिनवारी मुजीब जो कि आपके लिए गेम चेंजर पिक हो सकती है। 2022 टी ट्वेंटी में आप देखेंगे तो बहुत अच्छे फॉर्म में है, उन्नीस पैंतीस पचासी पैंतालीस बारह टी ट्वेंटी में करके आ रहे हैं। टोटल 7 मैचेस में 277 रन, हाईएस्ट स्कोर 85 का रहा है, स्ट्राइक रेट 133 का रहा है। ओडीटी की बात कर ले तो यहाँ पर प्रदर्शन ठीक ठाक सा नहीं रहा है, बट 19 मैच में ओडीटी में 319 रन बनाया, हाईएस्ट स्कोर 68 का रहा है, स्ट्राइक रेट 81 का रहा है। एक इनिंग्स में एक 1.2 ओवर की गेंदबाजी की है, विकेटलेस गए हैं। इनके तरफ से जो एक गेम चेंजर पिक रहेगी इकरामुल्ला नासिर, जो कि आपको ऑलराउंडर सेक्शन में दी जाएंगे। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, आप इनको डायरेक्टली सीबीसी करके जा सकते हैं। 1 से 2 डाउन आपको बल्लेबाजी करते दिख सकते हैं और ये बहुत अच्छी पिक रहेगी। ECS 2020 में खेले हैं, यहाँ भी बॉलिंग किए थे। ओवरऑल टी टेन मैचेस की बात कर ले तो 5 मैचेस में 2 ही विकेट निकाले, बट इकोनॉमी बहुत अच्छी रही है और 1 डाउन बल्लेबाजी करने आ जाते हैं। 2022 टी ट्वेंटी में देखेंगे तो 8 मैचेस में 11 विकेट निकाल के आ रहे हैं, हाईएस्ट स्कोर 41 का रहा है। तो आप इनको सीबीसी डायरेक्टली कर सकते हैं अपने टीम में, बहुत अच्छी पिक रहेगी। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर वैसे भी अच्छा कर सकते हैं टूर्नामेंट में। ओडीटी की बात कर ले तो 19 मैच में आप देखेंगे तो 45 विकेट निकाले। आप समझ सकते हैं कि 19 मैच में 45 विकेट ओडीटी में कितने बेटर हो सकते हैं। ये बिल्कुल आप इनको सीबीसी ट्राई कर सकते हैं। हाई स्कोर जो है इनका 63 का रहा है, हाईएस्ट स्कोर जो है 63 का रहा है, स्ट्राइक रेट 90 का रहा है। मियाँखिल यार मोहम्मद की बात कर ले तो ये ECS में खेले थे, बट यहाँ पे ECS में बॉलिंग नहीं किए थे। बट लास्ट के कुछ मैचेस में आप देखेंगे ओवरऑल टी टेन मैचेस तो 5 मैचेस खेले थे जिसमें 35 रन बनाए थे। टी ट्वेंटी में पार्ट टाइम बॉलिंग कर रहे हैं, 8 मैचेस में 1 विकेट निकाले हैं। ओडीटी की बात कर ले तो 17 मैचेस में 5 विकेट निकाले हैं, 425 रन बनाए हैं। तो आप चाहे तो मियाँखिल यार मोहम्मद को ट्राई कर सकते हैं एज ए बैट्समैन। बाकी ऑलराउंडर यहाँ से आप चाहे देखिए तेजपाल सिंह जो कि बैटिंग सेक्शन में उपलब्ध है, आपके लिए गेम चेंजर पिक हो सकती है। बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं, स्टेट्स हैं इनके, आप चाहे तो बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। जो इनके जो कि ओवर इनके बहुत अच्छे जा रहे थे और लगभग लगभग आपको दो ओवर की गेंदबाजी दे सकते हैं अगर खेलेंगे तो। आप फोर से फाइव डाउन बल्लेबाजी करने आ सकते हैं, right arm off spin bowling करेंगे। आप देखेंगे बल्लेबाजी हो या गेंदबाजी हो, दोनों जगह से इन्होंने अच्छे प्रदर्शन किए हैं, तो बिल्कुल आपके लिए अच्छी पिक रहेगी, बिल्कुल आप ट्राई कर सकते हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको मिल जाएंगे कमरान जजाई। अब देखिए उनके तरफ से थे रौनक जैन, इनके तरफ से है कमरान जजाई, जो कि ECS खेल भी चुके हैं 2020 में, बट जो है रौनक जो, जो जैन थे वो ओपन आएंगे और ये जो है थ्री से फोर डाउन आपको बल्लेबाजी दे सकते हैं या तो फाइव डाउन भी दे सकते हैं। अगर उस केस में अगर रौनक जैन ओपन आते हैं तो उस जो इनके अगेंस्ट टीम थी मैं उनका विकेट कीपिंग के लिए सजेस्ट करूंगा। बाकी कमरान जजाई जो है थोड़ा लोअर ऑर्डर में आ रहे हैं इसलिए इग्नोर करूंगा। ECS में ठीक ठाक से ही प्रदर्शन है। टी ट्वेंटी के लास्ट के मैचेस में कुछ खास प्रदर्शन नहीं है। चौदह मैचेस में ओडीडी में सड़सठ रन दो सौ छब्बीस रन बनाया, हाईएस्ट स्कोर सिक्सटी सिक्स का रहा है, तो ठीक ठाक से ही ऑप्शन है। विकेट कीपिंग करने का एडवांटेज रहेगा कैचिंग और स्टंपिंग का, तो इस केस में आप ले सकते हैं। दिलीप सिंह की बात कर ले तो ECS में खेले हैं जहां पे एवरेज ही रिकॉर्ड रहा है। ओवरऑल टी टेन मैचेस की बात कर ले तो पाँच मैचेस में पचपन रन बनाए हैं। दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी में आप देखेंगे तो यहाँ पे कुछ बल्ले गेंदबाजी भी कर रहे हैं, तो इस केस में आप इनको टीम में रख सकते हैं। सिलेक्शन भी हाई है तो बिल्कुल आप टीम में ले सकते हैं। दो हज़ार बाईस ओडीडी में भी देखेंगे यहाँ भी अच्छे खासे बॉलिंग किया, तो बिल्कुल आप इनको ट्राई करके जाइएगा। दस मैचेस में नौ विकेट निकाले हैं, तो दो आप देखेंगे यहाँ पे अंतर। दो हज़ार बीस में इन्होंने बॉलिंग नहीं की थी ECS में, बट टी ट्वेंटी और ओडीडी में बॉलिंग करके आ रहे हैं, तो इस केस में आप बिल्कुल इनको ले सकते हैं। अगर इनका बल्लेबाजी क्रम टॉप फोर में रहता है तो आप इनको सीबीसी भी ट्राई कर लेंगे कुछ टीम में, जीएल में। दीन इस्लाम की बात कर ले तो ECS 2020 में आप देखेंगे तो ये भी ठीक ठाक सा ही प्रदर्शन किए थे। 2022 टी ट्वेंटी में देखेंगे तो ये भी बॉलिंग कर रहे हैं, but part time bowling type के लग रहे हैं। 2022 ओडीडी में भी इन्होंने भी ठीक ठाक से ही बॉलिंग किए हैं। आठ मैचेस में नौ विकेट निकाले, तो आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं अगर खेलेंगे तो। खोगियानी शकीरुल्लाह की बात कर ले तो राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म फास्ट, ट्वेंटी वन इनकी एज है। ECS 2020 में खेले थे तो दो दो ओवर की गेंदबाजी तो कर रहे थे, कुछ मैचेस में ओवर भी कटे थे। ओवरऑल टी टेन मैचेस में पाँच मैचेस में दो विकेट निकाले थे। दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी में आप देखेंगे तो सात मैचेस में बारह विकेट निकाल के आ रहे हैं, तो आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। ECS का एक्सपीरियंस भी है इस खिलाड़ी के पास, तो आप बिल्कुल इनको ट्राई कर सकते हैं। ओडीडी की बात कर ले तो सत्रह मैचेस में अठारह विकेट निकाल रहे हैं। मोहम्मद इस्माइल जो कि पिछले साल जो है सॉरी ECS 2020 में ये कैप्टनसी कर रहे थे, अपने टीम के कैप्टन थे। ECS 2020 में आप देखेंगे कि तो दो दो ओवर की गेंदबाजी भी दे रहे थे। ओवरऑल टी टेन मैचेस की बात कर ले तो पाँच मैचेस में एक ही विकेट निकाले हैं, बट दो ओवर की गेंदबाजी कर रहे थे और बहुत अच्छी पिक रहेगी। अगर ये कैप्टनसी करती है तो दो ओवर की गेंदबाजी आपको दे सकते हैं। दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी में भी देखेंगे तो सात मैचेस में छः विकेट निकाल के आ रहे हैं। ओडीडी में देख ले तो पंद्रह मैचेस में चौदह विकेट निकाल के आ रहे हैं। तेजिंदर सरन की बात कर ले तो right hand batsman wicket keeping करके दे सकते हैं, कुछ खास रिकॉर्ड है ही नहीं, आप इनको इग्नोर करके जा सकते हैं।
हिदायतुल्लाह शहजाद की बात कर ले तो आप चाहे तो इनको ट्राई कर सकते हैं, बहुत अच्छी पिक रहेगी। आप सिक्स से सेवन डाउन आपको बल्लेबाजी करते दिख सकते हैं। और आप देखेंगे तो ये भी गेंदबाजी ठीक ठाक सही कर रहे थे। सत्रह मैचेस में ओडीडी में सोलह विकेट निकाले हैं, एवरेज प्लेयर है, आप ट्राई कर सकते हैं। अब्दुल रहीम जाय इदरीस की बात कर ले तो right arm batsman, right arm medium, young player है। दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी में देखेंगे तो ये भी ठीक ठाक सही प्रदर्शन करके आ रहे हैं। तो मेनी प्लेयर्स जो है ठीक ठाक सही प्रदर्शन है। बाकी लाइनअप आने के बाद आपको कंफर्म कर दिया जाएगा कि मेन बॉलर कौन सा है और कौन दो ओवर की गेंदबाजी कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे आप देख लीजिए T twenty O D D में भी सत्रह मैचेस में चौदह विकेट निकाले, तो एवरेज प्लेयर है, आप खेलेंगे तो ट्राइबल रहेंगे। गुरप्रीत सिंह जो है ये दो हज़ार बाईस ओ डी डी की बात कर ले तो छः मैचेस में चार विकेट निकाले हैं, ठीक ठाक सही प्रदर्शन किए हैं, बल्लेबाजी लोअर ऑर्डर में करते हैं, आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। मोहम्मद इदरीस की बात कर ले तो दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी में आप देखेंगे तो अंडर सेवनटीन के एक मैच हुए थे, उसमें बयालीस रन किए थे। बाकी जो सीनियर मैचेस हुए थे वहाँ पर प्रदर्शन नहीं आया है। ओडीडी की बात कर ले तो नौ मैचेस में जीरो विकेट लिए हैं, बाकी कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, इग्नोर करके जा सकते हैं। रवि चौधरी ट्राइबल रहेंगे, आप अगर ये खेलते दिखे तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं। सोलह बारह कुछ लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी, मिडिल ऑर्डर या लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी भी करके दे देंगे और आपको गेंदबाजी भी दे सकते हैं, बहुत अच्छी पिक रहेगी। दस मैचेस में उन्नीस विकेट निकाले, आप समझ सकते हैं दस मैचेस में उन्नीस विकेट यानी कि प्रति मैच दो विकेट लिए हैं ओडीडी में, तो यहाँ भी कुछ विकेट ले सकते हैं, इसलिए रवि चौधरी ट्राइबल रहेंगे। सतीश बिलावानाथन की बात कर ले तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, बट पार्ट टाइम टाइप के लगे, आठ मैचेस में दस विकेट लिए हैं, बट विकेट प्रॉपरली चटकाए हैं। अगर चाहे तो आप as a spinner left arm orthodox को देखते हुए आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं अगर खेलेंगे तो, बट खेलने के कम चांस है। पंकज वर्मा की बात कर ले दो हज़ार बाईस ओडीडी में आप देखेंगे तो ये भी ठीक ठाक सही एवरेज ही प्रदर्शन किए हैं, बट इनके ओवर बहुत ज़्यादा कटे हैं, इनको पूरे ओवर नहीं मिल रहे थे, तो इस केस में आप इनको इग्नोर करके जा सकते हैं। प्रेम बधवा जो कि ट्राइबल रहेंगे दो हज़ार बाईस ओडीडी में देखेंगे ओपनिंग गेंदबाजी करने आ रहे थे और ठीक ठाक सही तीन दो दो एक एक विकेट चटका रहे तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं, एज ए बॉलर खेलते दिख जाएंगे। देखिए मजार मार्शल, सिरजा सुबहानुल्लाह, मलिक जाई और इमरान खान जबर के लिए लास्ट मिनट अपडेट हुआ है, इसलिए मैं इनके आपको फुल स्टेट्स तो नहीं दिया हूँ, बट जो इनकी जो प्रदर्शन रही है दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी में दो मैचेस में जीरो रन बनाए हैं, यानी कि बल्लेबाजी नहीं किए हैं होंगे शायद, दो इनिंग्स में जीरो विकेट लिए है, तो टी ट्वेंटी में कुछ खास नहीं है, बट नौ मैचेस में यहाँ पे दस विकेट ओडीडी में लिए हैं, अड़सठ रन हाईएस्ट बनाए थे, हाईएस्ट स्कोर थर्टी फाइव का रहा था। यहाँ से Siraj Subhanullah right hand batsman right arm fast, ये भी अठारह साल के हैं, दो हज़ार बाईस ओडीडी के पाँच मैचेस खेले हैं, एट्टी टू किए हैं, हाईएस्ट स्कोर सेवेंटी थ्री का रहा है। अगर ये टॉप फॉर्म में दिखते हैं तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं, ठीक ठाक सही प्रदर्शन रहे हैं। मलिक जाई अमानुल्लाह की बात कर ले तो दो दो हज़ार बाईस दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी की बात कर ले तो यहाँ पर एक ओवर की गेंदबाजी और यहाँ पर तीन ओवर की एक गेंद एक विकेट लिए थे। बाकी ओडीडी में आठ मैचेस में चार विकेट लिए, तो कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, इग्नोर करके जाइएगा। इमरान खान जबरखिल की बात कर ले तो right hand batsman, right arm leg spin bowling करके देंगे। दो हज़ार इक्कीस ओडीडी की बात कर ले तो तीन मैचेस में चार विकेट चटका है, हाईएस्ट स्कोर सिक्सटी फोर का रहा है, तो ये भी ट्राइबल रहेंगे अगर खेलेंगे तो। बाकी अब चलते हैं वहाँ पर Dream11 पे कुछ और भी डिस्कस कर लेते हैं। अभी यहाँ अभी मैं हूँ यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन से, जहाँ पे आपको रौनक चेक पंद्रह परसेंट के साथ दिख जाएंगे। इनसे अच्छी मुझे स्टेट्स और किसी भी प्लेयर के नहीं मिले, और अगर ये नहीं खेलते तो इस केस में यहाँ पे के जाजाई टी सरन में से किसी के बारे में सोच सकता हूँ। बाकी यहाँ पे मैंने फ़िलहाल के लिए आर जैन को लिया हूँ। यहाँ पे देखिए दिलीप सिंह एक अच्छी ऑप्शन है, मुजीब भी अगर ओपन आते हैं तो ये भी अच्छे ऑप्शन रहेंगे, बट जो जो ज़रूरी है एस हुसैन इनको लेना ज़रूरी है। के चीमा अगर ओपन आते हैं तो ये आपके लिए डिफरेंशियल पिक रहेगी। डी इस्लाम कुछ ओवर की गेंदबाजी आपको दे सकते हैं, बी राजपूत भी गेंदबाजी दे सकते हैं, एस सलारजाई भी गेंदबाजी करते हैं। और यहाँ से जो है तेज सिंह, ये अगर खेले तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी, अगर ये खेलते हैं तो मेरे टीम में होने चाहिए। बाकी मैंने अभी फ़िलहाल के लिए जो है ये तीन पिक लिए हूँ। बाकी यहाँ से जो और वैसी कुछ खास मुझे नहीं लगेगा। बाकी आप स्टेट्स में भी जाके देख सकते हैं कि जो मैंने स्टेट बताया, राजीव शर्मा भी बॉलिंग करते हैं, ये भी अच्छी पिक रहेगी। तो many bowling option batting section में भी उपलब्ध है। बाकी देखिए बी अजंता का सिलेक्शन आया है, बट ये सिर्फ बल्लेबाजी करेंगे, ओपन आ सकते हैं, तो बी अजंता को बिल्कुल ठीक पिक रहेगी। ए गोडबोले भी आपको ऑलराउंडर का काम करके देंगे, और यहाँ से ए गोडबोले को मैंने ले लिया हूँ। और यहाँ से जो है और वैसे मुझे कुछ खास pick R Thapaliya left left arm orthodox अच्छे स्टेट्स रखते हैं, आप बिल्कुल इनको ट्राई कर सकते हैं। यहाँ से इकरामुल्ला नासिर जिनका सिलेक्शन बहुत ही कम है, आप डायरेक्टली इनको सीबीसी भी कर सकते हैं, बहुत अच्छी पिक रहेगी। इकरामुल्ला नासिर को आप बिल्कुल ले सकते हैं। और बाकी आप स्टेट्स के वाइज आप देख के आप अपनी टीम बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने इकरामुल्ला नासिर को फ़िलहाल के लिए रख लिया हूँ। यहाँ से देखिए टी अहमद को मैंने लिया है। और यहाँ पर देखिए मोहम्मद इस्माइल जो कि 2020 में कैप्टनसी कर रहे थे, अगर ये फिर टीम के कैप्टनसी करेंगे तो दो ओवर की गेंदबाजी तो कर रहे हैं, तो इस केस में मैं इनको ले रहा हूँ। बाकी यहाँ से और अगर आप चाहें तो एस वेंकटा सुब्रमण्यम, और यहाँ से देखिए मैं एक पिक आपको बता रहा हूँ जो कि आपके टीम में होने चाहिए, निमेश मेहता जो कि ओपन भी आ सकते हैं, इनको भी आप बिल्कुल अपने जीएल टीम में आप बिल्कुल इनको सीबीसी ट्राई करेंगे। लेफ्ट आर्म चाइनामैन बॉलर है, बिल्कुल आपके लिए अच्छी पिक रहेगी। निमेश मेहता का आपको ध्यान रखना है। तो फिलहाल के लिए मैंने यहाँ से ये तीन पिक लिए हैं। और डेमो टीम की बात कर ले तो डेमो टीम अभी फ़िलहाल के लिए हमारी ये है। आप इनमें से अगर सीबीसी की बात कर ले तो सी सीबीसी की बात कर ले तो सीबीसी आप देखिए यहाँ से आप यहाँ से आप निमेश मेहता को सीबीसी कर सकते हैं।
मैं मार्क कर देता हूँ। यहाँ से आप निमेश मेहता को सीबीसी कर सकते हैं, बिल्कुल अच्छी पिक रहेगी। एस हुसैन को भी कर सकते हैं, पहले बल्लेबाजी आए तो आर जैन को भी कर सकते हैं क्योंकि उनके भी स्टेट अच्छे हैं। T T Singh as a differential GL के लिए आपको सीबीसी रहेगी ये। टी सिंह बहुत अच्छी पिक रहेगी। आई निसार भी सीबीसी के मस्ट पिक रहेगी। बाकी जो है लाइनअप आने के बाद हंड्रेड परसेंट टीम में चेंजेस हो सकते हैं, इसलिए आपको टेलीग्राम में जुड़ना ज़रूरी है। अभी फ़िलहाल के लिए जो मेरी टीम में सीबीसी मैं चाह रहा हूँ वो हमारी सीबीसी अभी फ़िलहाल के लिए जो है यहाँ से निमेश मेहता को मैं दे रहा हूँ और वीसी मैं अपने जो है यहाँ पे एस हुसैन को दे रहा हूँ। तो कुछ इस तरीके से टीम है अभी। अभी डेमो टीम हमारी ये है, बाकी फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी। हंड्रेड परसेंट टीम में चेंजेस हो सकते हैं। और टेलीग्राम में जो टीम आएगी, मैं आपको कभी ये नहीं कहता कि आप मेरे टीम से ही खेलो या मेरे टीम ही कॉपी करो। आप अपनी जो मैंने जो स्टेज दिया आप उनके वाइज आप अपनी टीम बना सकते हैं और अपनी टीम क्रिएट कर सकते हैं। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को अभी तक नहीं किए हैं तो। उम्मीद करता हूं कि मैं आपको अच्छी तरीके से समझा पाया हूं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो आप लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।